नमस्कार विद्यार्थियों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel में। और आज हम पढ़ेंगे आस्तीन, यानी कि Sleeves के बारे में। Sleeves आस्तीनें परिधान की शोभा होती हैं। आस्तीन से परिधान की सुंदरता एवं आकर्षण में चार चाँद लग जाते हैं। तो चलिए देखते हैं आस्तीनों के बारे में और थोड़ा थोड़ा। टाइप्स ऑफ आस्तीन। टाइप्स ऑफ आस्तीन मतलब आस्तीनों के प्रकार। आस्तीनों की लंबाई को ध्यान में रखते हुए इन्हें प्रमुख रूप से तीन प्रकारों में बांटा गया है। पहला प्रकार है हाफ Sleeves, यानी कि आधी आस्तीन। ब्लाउज, लेडीज कुर्ते, फ्रॉक, कमीज, शर्ट, सफारी सूट में अधिकांशतः आधी आस्तीन का प्रयोग किया जाता है। ये कंधे से शुरू होती है और कोहनी के ऊपर आकर समाप्त हो जाती है। हमारा दूसरा प्रकार है थ्री क्वार्टर Sleeves, यानी कि पौना आस्तीन। पौना आस्तीन में क्या होता है, इस तरह की आस्तीन का प्रयोग सामान्यतः लेडीज कुर्ता, ब्लाउज और नाइटी और मैक्सी में किया जाता है। इन आस्तीनों का प्रारंभ तो कंधे से होता है, परंतु समाप्ति कोहनी से तीन से चार इंच नीचे ही होती है। हमारा तीसरा प्रकार है पूरी आस्तीन, यानी कि फुल Sleeves. इस तरह की आस्तीन का प्रयोग पुरुषों के परिधान में किया जाता है, जैसे शर्ट, कोट, कमीज, कुर्ता आदि। बदलते फैशन के अनुसार पूरी आस्तीन का प्रयोग ब्लाउज एवं लेडीज कुर्ते में भी किया जाता है। इनका प्रारंभ भी कंधे से होता है और कलाई के पास आकर ये समाप्त हो जाती हैं। तो ये थी हमारी लंबाई के अनुसार आस्तीनों के प्रकार। हाफ आस्तीन, थ्री क्वार्टर आस्तीन, थ्री क्वार्टर Sleeves और फुल Sleeves. आधी आस्तीन, पौनी आस्तीन और पूरी आस्तीन। Types of Sleeves according to fashion. Fashion के अनुसार आस्तीनों के प्रकार। तो फैशन के अनुसार आस्तीनों के सात प्रकार होते हैं। पहला प्रकार है सादी आस्तीन, यानी कि प्लेन स्लीव। दूसरा प्रकार है ढीली मोहरी तथा झूलती हुई आस्तीन, यानी कि ढीली मोहरी और झूलती, इसमें झूलती हुई आस्तीन प्रतीत होती है। तीसरा प्रकार है कंधे पर फूली हुई आस्तीन। चौथा है मटन लाइन आस्तीन और पांचवा है भुजा के घेरे एवं कंधे पर फूली हुई आस्तीन। छठवां प्रकार है फुग्गे वाली आस्तीन और सातवां प्रकार है कलाई के पास चुन्नटे वाली आस्तीन। तो चलिए देखते हैं सबसे पहला प्रकार सादी आस्तीन के बारे में। प्लेन स्लीव सामान्यतः ब्लाउज, लेडीज कुर्ता आदि में इसी तरह के आस्तीनों का प्रयोग किया जाता है। इसमें मोहरी अथवा कंधे पर चुन्नटें नहीं दी जाती हैं। मोहरी को अंदर की तरफ मोड़कर सिलाई कर दी जाती है। तो ये था हमारा प्लेन Sleeves. हमारा दूसरा प्रकार है ढीली मोहरी तथा झूलती हुई आस्तीन। ढीली मोहरी तथा झूलती हुई आस्तीनों की कटाई एक दूसरे से काफी मिलती जुलती है। अंतर केवल इतना होता है कि झूलती आस्तीन में भुजा के घेरे की चौड़ाई अधिक रखी जाती है, अतः यह अधिक ढीली होती है।
हमारा तीसरा प्रकार है कंधे पर फूली हुई आस्तीन। कंधे पर फूली हुई आस्तीन कंधे कंधे पर फूली हुई होती है, परंतु भुजा पर कसी हुई होती है। भुजा पर अच्छी फिटिंग के लिए अलग से पट्टी लगाकर अंदर की तरफ़ मोड़ दिया जाता है। कंधे पर फूली हुई आस्तीन को कपड़े से और के कपड़े से बनाया जाता है। हमारा चौथा प्रकार है आस्तीन का मटन लेन आस्तीन। यह आस्तीन भी कंधे पर फूली हुई आस्तीन की तरह ही प्रतीत होती है, परंतु इसमें भुजा के घेरे पर कफ की तरह ही पट्टी लगाई जाती है। पांचवा प्रकार है भुजा के घेरे एवं कंधे पर फूली हुई आस्तीन। इस तरह के आस्तीन में कंधे पर भी चुन्नटें डाली जाती हैं और भुजा पर भी। इसके लिए भी और एक कपड़े का प्रयोग किया जाता है। हमारा छठवां प्रकार है फुग्गे वाली आस्तीन। फुग्गे वाली, जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है, फुग्गा। जी हाँ, इसमें फुग्गा फूला हुआ जैसे प्रतीत होता है। इन आस्तीनों की कटाई अनेक प्रकार से की जाती है, अतः इनमें विविधताएँ भी खूब देखने को मिलती हैं। कपड़े की लंबाई चौड़ाई में अंतर रखकर विविधता लाई जाती है। कभी कंधे पर चुन्नटें डाली जाती हैं तो कभी मोहरी पर। कभी मोहरी को गोल रखा जाता है तो कभी फूली हुई बनाकर रखा जाता है। हमारा सातवां प्रकार है कलाई के पास चुन्नटे वाली आस्तीनें। इस तरह की आस्तीनें तो कंधे पर सादा काटी जाती हैं, परंतु मोहरी परीक्षा के अनुसार चुन्नटें डाली जाती हैं और फिर इन्हें कफ के साथ जमाया जाता है। तो ये था हमारा कलाई के पास चुन्नटी वाले आस्तीनें। इस तरह हमने आस्तीनों को फ़ैशन के अनुसार सात तरह से पढ़ा, सात प्रकार हैं इनके इनके सात प्रकारों को पढ़ा। तो उम्मीद करती हूँ स्टूडेंट आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। मुझे दीजिए इजाज़त और जुड़े रहिए हमारे साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।